तो Friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, kartiK purnimaA के अपकमिंग एपिसोड में हम क्या देखेंगे उसे जानने से पहले अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। तो यहाँ पे स्टार्टिंग में ही दिखाते हैं कि जो कार्तिक की शर्ट होती है उस पर जूस गिर जाने के कारण वो उसको लेके आती है सनाया रूम में और उसकी शर्ट साफ़ कर रही होती है। तो कार्तिक खड़ा होता है। कार्तिक को देख के सनाया के मन में कुछ होने लगता है तो वो उसके पास आती है। जैसे पास आ रही होती है तभी बीजी आवाज़ लगाती है तो शनाया दूर खड़ी हो जाती है जाकर और सोचती है कि लो बीजी ने आवाज़ दे दी। तभी बीजी अंदर आती हैं, कहती हैं कि कार्तिक पुत्र ये लो शर्ट, हाँ ये बिल्कुल नई है, ये कार जो पूर्णिमा है ना वो लेकर आई थी अपने पापा के लिए, बड़े ही प्यार से लाई थी ये शर्ट उन्हें गिफ्ट करने के लिए, हाँ और ये तुम पहन लो इस शर्ट को, बिल्कुल नई है और उसमें उसका बहुत सारा प्यार है, ठीक है। तो कार्तिक जो है कहता है अच्छा बीजी मैं इसको पहन लेता हूँ, लेकिन आप जब बताइएगा तब मैं सनाया उसको दिला दूँगा पूर्णिमा को दूसरी शर्ट, तब वो गिफ्ट कर देगी। तो इधर पूछती है उसकी शर्ट जो, वो कहता है मेरी शर्ट जो थी ना सनाया वो मुझे दे दो, मैं उसको ड्राई क्लीन करवा लूँगा, ठीक है मैं उसको घर ले जाऊँगा। सनाया कहती है ठीक है। और बीजी कहती हैं कि वो कहता है कि मैं दूसरी दिला दूँगा, तो बीजी कहती हैं कि अरे नहीं बेटा, वैसे भी गिफ्ट का क्या है, जिसके नसीब में जो चीज़ होती है वो उस तक पहुँच ही जाती है। और ये शर्ट बड़े ही प्यार से लाई थी पूर्णिमा, बस इसे अब उतने ही प्यार से पहनो जितने प्यार से वो ये शर्ट खरीद के लाई थी। अब लाई जिसके लिए भी हो, पर जिसके नसीब में जो चीज़ होती पहुँची जाती। कहता ठीक है। फिर वो कहती हाँ वो शर्ट जो है कार्तिक पूर्णिमा की लाई शर्ट को वो पहन लेता है। फिर वो कहता है बीजी से कि बीजी अच्छा मैं अब चलता हूँ, ठीक है बीजी। वो कहती हाँ। तभी फिर वो बीजी के जो है वहाँ से निकलता है। बीजी मनी मन बहुत खुश हो रही होती हैं कि चलो ए, कितना अच्छा बच्चा है, बस ऐसे ही खुश रहे हमेशा, भगवान इसकी हर इच्छा पूरी करना। फिर ये सोच के जो है बीजी वहाँ से चली जाती हैं। फिर इधर दिखाते हैं सुबह हो जाती है। यहाँ पे जो है सोनी जी जो है ब्रेकफास्ट कर रही होती हैं, तभी सब बड़े आश्चर्यचकित में होते हैं, सोचते हैं कि अरे आज पता नहीं क्या हाल है। इधर बबली सोचती है भाभी तो कुछ बोल नहीं रही है, पता नहीं क्या होगा, बहुत शांत होती। कार्तिक भी सोचता है, फिर वो कहता भी है मॉम अपने फ्रूट्स देता है। इधर सेक्रेटरी बताती है उनकी सोनी जी की कि आज मीटिंग है यहाँ पर। वो सुन रही होती हैं, चुपचाप ब्रेकफास्ट कर रही होती है, कहती हैं सारी मीटिंग कैंसिल कर दो। ये सुन के वहाँ पे जितने भी लोग बैठे होते हैं सारे के सारे चौंक जाते हैं कि ये क्या मीटिंग कैंसिल कर दी माँ ने। तो इधर बबली भी सोचती है कि हाँ, तो वो कहता है कि उसकी सेक्रेटरी होती कहती है कि मैम बट बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है। तो कहती नहीं, सारी की सारी जो मीटिंग है वो कैंसिल कर दो।
आज कोई मीटिंग नहीं होगी, आज हम सब सनाया के घर जाएँगे, पूजा है। तो ये सुन के सारे लोग चौंक जाते हैं कि हाँ ये क्या है। जो सुमित होता है वो कहता है कि है माँ, यानी कि कोई नाराज़गी नहीं है, हाँ आप इस रिश्ते के लिए राज़ी हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आपको, मैं तो बहुत डर रहा था। इधर बबली कहती है मैं तो सोच रही हूँ कहाँ वहाँ चलेंगे, वहाँ की सोसाइटी पता नहीं कैसी होगी। उसकी बेटी कहती है कि माँ आप भी क्या कह रही हो, हम वहाँ चलेंगे, वहाँ पे स्ट्रीट फूड ये सब बहुत अच्छे होते हैं, खाने में खाएंगे। हाँ और तभी जो है इधर ये लोग राज़ी हो जाते हैं और इधर वो बात करती है। फिर इधर कहते हैं कि ठीक है, कार्तिक सोचता है कि पता नहीं सुमृत तो खुशी का ठिकाना नहीं होता, बट कार्तिक के मन में ज़रूर चल रहा होता पता नहीं क्या। इधर दिखाते हैं कि सुमृत आता है, कार्तिक से कहता है अरे वाह माँ राजी हो गई, मैंने तो सोचा था पता नहीं कि अब तो हम सनाया कि घर चलेंगे हम लोग, माँ ने कहा है अब कितना अच्छा रहेगा ना। कार्तिक से वो कह रहा होता है। सुमृत जो है वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसको लग रहा होता है कि इतना कुछ हो जाने के बाद माँ इनकार कर देगी इस रिश्ते के लिए, बट जब वो जाने की बात करती हैं तो सुमित की खुशी का ठिकाना नहीं रहता है, फिर वो चला जाता है। इधर दिखाते हैं कि कार्तिक सोचता माँ ने हाँ कर दी, वो भी अपनी मीटिंग कैंसिल करके, पता नहीं माँ के मन में चल क्या रहा है, ज़रूर कुछ ना कुछ तो ज़रूर चल रहा है। इधर दिखाते हैं कि सनाया के घर में पूजा की तैयारी हो रही होती है, ये लोग जो है सारे जो है तैयारी कर रहे होते हैं, प्रसाद बना रहे होते हैं। इधर सनाया फ़ोन पे बात कर रही होती है फ्रेंड से कि मैंने उसे नहीं पटाया है, मैं उसके पीछे नहीं पड़ी थी, अरे उनका रिश्ता खुद से आया था, वो मेरे पीछे ना लट्टू हुआ पड़ा है, मुझे इतना प्यार करता है और तुमको क्या लगता है मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। इधर जो बेबे होती हैं वो पूर्णिमा से कहती हैं पूर्णिमा जा प्रसाद बनाओ और चीज़ें सब जल्दी जल्दी तैयार कर। हाँ वो बारी बारी से एक एक चीज़ बोल रही होती हैं, तभी बीजी कहती हैं अब एक एक करके बोल रही हो, इकट्ठी सारी बोल दो, हाँ ऐसे बार बार क्यों बोल रही हो। इस तरीके से वो परेशान हो गई, एक बार में ही सारी चीज़ें बोल दो वो कर लेगी ना। और तो वो कहती हैं अच्छा अच्छा हाँ मुझे मत समझाओ ज़्यादा ये चीज़ें, हाँ मुझे पता है इसकी वजह से ना मेरी शन्नू की शादी टूटते टूटते बची है और तुम मुझे समझा रही हो, तुम मुझे रहने दो, हाँ मैं सब कुछ जानती हूँ। तो इधर बीजी जो है चुप हो जाती हैं। इधर बीना कहती हैं माँ क्या कह रही हो, चुप रहो ना, क्यों ये सब बोल रही हो। बेबे कहती हैं कि हाँ रहने दे, मैं सही तो कह रही हूँ जो कह रही हूँ, मैं क्या कुछ गलत कह रही हूँ। आ वो तो कहो उन लोगों ने बुरा नहीं माना और वो आज आ रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि इस पूर्णिमा के चक्कर में फिर से कुछ गड़बड़ हो जाए। ये बात सुन के बीजी को तो बुरा लग ही रहा होता है, पूर्णिमा को भी बहुत बुरा लगता है कि देखो कैसे मेरे लिए कह रही है बेबे। तो कहती हैं बस अब ये काम ख़त्म करके यहाँ से जाए, वरना पता चले फिर से वो आ जाए और फिर गड़बड़ हो जाए। तो बीजी कहती हैं कि।
तुमको ऐसा क्यों लगता है गड़बड़ हो जाएगी? और उसने क्या किया है? किसने रायता फैलाया, किसने समेटा, वो तो साफ दिखाई दे रहा है। हाँ, पूर्णिमा सोचती है हाँ तो ये लोग आपस में ही भिड़े जा रहे हैं, अब क्या करें। तो वो सारा सामान लाती है और इधर ये लोग की बातचीत चल रही होती, कहती क्या बीजी हाँ प्लीज़ आप चुप रहो। हाँ तभी बीना कहती हाँ हाँ रहने दे, और हाँ जल्दी जल्दी काम ख़त्म और जा कहीं बा, बाहर जाके कहीं बैठ जा, तेरी वजह से अगर दोबारा में कुछ गड़बड़ हो गई तो हम क्या करेंगे। ये सुन के बीजी को बुरा लग रहा होता, पर बीना अपनी बातें जारी रखती, कहती हैं कि तो पूर्णिमा कुछ नहीं बोलती, कहती हाँ अब तू ऐसा कुछ भी मत करना, उनके सामने मत आना, वरना तुझे पता है कि तेरी वजह से दिक्कत हो जाती है। बेबे इधर मुँह बना रही होती है। बीजी भी कहती है कि अरे तू उसे इतना क्यों कह रही है, तुझे तो पता है ना कि उन्हें सब कुछ पता चल गया है, फिर ऐसा क्यों कह रही है। और उनको जब पता चल गया है ये बेटी है इस घर की बड़ी, तो क्यों ही कहीं जाएगी। हाँ तो कहती भी है कि पूर्णिमा की नहीं बीजी आप प्लीज़ रहने दीजिए। बीजी कहती नहीं पूर्णिमा जब सब पता है तो फिर क्या ज़रूरत है, पूजा में तो होना चाहिए ना। तो बीना कहती है हाँ इससे किसी को प्रॉब्लम नहीं है, बट जिसका रंग है ना उससे तो उन्हें प्रॉब्लम है ना सोनी जी को। और इधर सनाया भी सोचती है कि वो इन लोगों का क्या है। तभी जो पूर्णिमा कहती है नहीं नहीं सही कह रही हैं कि अब उनको प्रॉब्लम है, अब ऐसे भी क्या फ़र्क पड़ता है, मैं यहाँ बैठ के पूजा में बैठूँ या फिर कहीं बाहर बैठ जाऊँ कथा सुन लूँ, क्या फ़र्क पड़ता है, आप अंदर बैठ के सुन लेना, मैं बाहर बैठ के सुन लूँगी, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप मम्मी आप फ़िक्र मत करो। हाँ मैं अब तो उनके पास तो छोड़ो, मैं कहीं दूर दूर तक भी नहीं नज़र आऊँगी, मैं उनके सामने ही नहीं पड़ूँगी, आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। कहती हाँ अब तू जल्दी से काम ख़त्म कर और जा। तो कहती ठीक है मम्मी। फिर इधर दिखाते हैं कि ये लोग जो है तैयारी करके निकल रहे होते हैं। इधर सुमृत को बुलाते हैं, सुमृत भी आ जाता है। तभी kartik का फ़ोन बजने लगता है, तो फ़ोन रिसीव करता है, तो उसे पता चलता है कि हॉस्पिटल में उसको जाना पड़ेगा। तो वो कहता है कि माँ मुझे तो हॉस्पिटल से फ़ोन आया था, जाने पड़ेगा। सुमृत कहता है अरे क्या भैया ये सब है, आपको मना करना चाहिए था ना, कल ही सा आपने नहीं कहा। तो वो कहती हैं कि सोनी सिंह कि अरे तुम नहीं जानते हो डॉक्टर की ड्यूटी चौबीस घंटे की होती है, जब भी कॉल आए तब जाना ही पड़ता है, और जाने दे हम सब हैं ना, क्यों इतनी चिंता कर रहा है। तो kartik कहता है thank you माँ, आपने सब कुछ संभाल लिया। kartik चला जाता है। वो कहती हैं इनकी माँ कि सुमृत तू चिंता मत कर, हम सब चल रहे हैं ना, हम सब देख लेंगे। इधर पूर्णिमा जल्दी जल्दी काम ख़त्म करके जाती है। इधर वो कहती हैं कि देख, बेबी कहती है अपनी सनाया कितनी सोहनी लग रही है ना, बहुत सुंदर लग रही है। हाँ तो वो कहती है कि बिल्कुल रानी महारानी की तरह। सनाया कहती क्या नानी, हाँ ये सब लगाया, मैं आज के ज़माने की लड़की हूँ, ये रानी महारानी वाला मुझे मत बताओ, हाँ मैं एक मॉडल हूँ और प्लीज़ ये सब बातें मत बोलो। इधर जो पूर्णिमा होती है वो तैयारी करके बाहर जाने जाने लगती है। ये लोग कहते हैं वो पूर्णिमा परेशान हो रही होती, बीजी कहती भी हैं कि क्यों हर बात में उसको तू खींचती है, उसकी क्या गलती है यहाँ। लेकिन पूर्णिमा कहती नहीं मैं जा रही हूँ।
वो बेचारी उसको बुरा लगता है लेकिन वो कुछ नहीं कहती। बेबे काफ़ी कुछ कह रही होती हैं, कहती हैं जा वरना तेरी वजह से फिर से कुछ गड़बड़ हो जाएगी, जल्दी जा। तो वो काम छोड़ के फिर वहाँ से चली जाती है। इधर दिखाते हैं पंडित जी कहते हैं कि कि बाकी तो तैयारियाँ हो गई हैं, चेक कर लेते हैं कहीं कोई चीज़ रह तो नहीं गई है। हाँ तभी ये लोग जो है बैठे हुए होते हैं, बातें कर रहे होते तभी उनके पापा आ जाते कुलदीप जी कहते हैं हाँ हाँ मैं सामान लेके आया हूँ, थोड़ा बहुत सामान हमारी समधन जी लेकर आएँगी। तो वो कहते हैं ठीक है। तभी आ जाती हैं सोनी जी, डोर नॉक करती हैं, तभी वो अंदर आती हैं, देखती हैं कि यहाँ पे पूर्णिमा तो कहीं भी नज़र नहीं आ रही है। सभी लोग होते हैं, सभी से मिलती जुलती हैं, नमस्ते होती है, सबको एक दूसरे को करते हैं सब। वो देखती हैं तभी वो कहती हैं कुलदीप जी एक बात बताइए, आपके यहाँ तो पूजा है ना, पर आपकी बड़ी बेटी तो यहाँ पे है नहीं, क्या नाम है उसका, पूर्णिमा। हाँ इधर ये बीना और बेबे ये सुन के हैरान हो जाती हैं कि बीना सोचती हैं इनको तो उससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती, फिर आज ये क्यों पूछ रही हैं। और जब वो कहती हैं तो पूजा में उसे भी तो शामिल होना चाहिए ना, तो कहाँ है वो, दिख नहीं रही है। तो कहते हैं कि आप बताइए, आप वो कहती हैं उसे बुलाओ, तो कहती ठीक, वो कहते हैं ठीक है जैसी आपकी इच्छा। सनाया कहती है कि नहीं नहीं आंटी आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, वो आपके सामने नहीं आएगी, बिल्कुल भी नहीं आएगी, आप बिल्कुल टेंशन फ्री रहिए। इधर पूर्णिमा जो होती है वो बाहर से देख रही होती, सब सोचती है कि मुझे क्यों पूछ रही हैं सोनी जी, जबकि उनको तो मुझसे इतनी प्रॉब्लम है, फिर क्यों पूछ रही हैं, क्या बात है। और इधर वो कहते हैं बुलाने के लिए, तो वो कहते हैं हाँ हाँ क्यों नहीं, मैं बिल्कुल बुला रहा हूँ, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। तभी कुल कुलदीप जी जो है कॉल करने लगते हैं तो सुमृत सोचता है माँ ये क्या कर रही हैं, माँ के मन में क्या चल रहा है, आखिर क्या करना चाह रही हैं जो इस तरीके से कर रही हैं, इनको तो पूर्णिमा से ही इतना ज़्यादा दिक्कत है, फिर भी ये उसको बुला रही हैं। मगर कुलदीप जी बहुत खुश हो जाते हैं जब उन्हें पता चलता है। बीना जी भी सोच रही होती हैं कि कुछ तो है, लेकिन जब वो उन्हें लगता है कि चलो वो बुला रही हैं पूजा के लिए, तो कहती हैं हाँ हाँ अभी हम बुलाते हैं, आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए। तभी फिर कुलदीप जी फ़ोन करके उसको बुलाते हैं तो पूर्णिमा जो है वो तो बाहर ही खड़ी हुई होती है। तभी वो फ़ोन उसका रिंग होता है, वो बात करती है तो उसके पापा कहते हैं बेटा तू कहाँ है, जल्दी आ जा, तुझे सोनी जी बुला रही हैं पूजा में, आ जा तू जल्दी। तो कहती है हाँ पापा ठीक है मैं आ रही हूँ। पर पूर्णिमा के मन में सवाल उठ रहे होते हैं कि सोनी जी आखिर क्यों मुझे बुला रही हैं, जबकि वो जानती है, लेकिन फिर भी वो आती है। तो आती है, सोनी जी खड़ी हुई होती हैं, इधर ही बबली और सुमृत देखते हैं पूर्णिमा को, मन में उनके भी बहुत सवाल उठ रहे होते हैं कि आखिर ये चाहती क्या है, लेकिन फिर भी वो आती है। तभी कुलदीप जी बहुत खुश होते हैं पूर्णिमा के आते ही। सोनी जी देखती हैं और तुरंत जो है बबली से कहती हैं, बबली जाती सारा सामान लेके आती है पूजा का जो ये लोग लाए हुए होते हैं। तो वो एक एक करके कहती है कि हम पूजा का सामान है, आप सब लोग एक एक करके खोलिए। पहले बड़े से करके सब लोग की बीना जी खोलती हैं, फिर धीरे धीरे करके वो एक एक सबसे खुलवाती है। उसमें किसी में कुछ होता है, किसी में कुछ मतलब ऐसा होता है सामान कि वो ये दिखाने के लिए कि देखो तो ये बीना जी देखती हैं कि ये क्या लेकर आई हैं। ऐसे ही सारे लोग जो खोलते हैं ना, सारा सामान एक एक करके खोलते हैं तो हैरान हो जाते हैं। बट बबली को बहुत हँसी आ रही होती है, सोचती अब आया ना मज़ा, अब पता चलेगा। तो इधर खोलती है, लेकिन सब हैरान होते हैं कि ये क्या है। पूर्णिमा भी सोच रही होती है कि ये क्या है, कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था कि सोनी जी ऐसा क्यों कर रही हैं, जबकि पूर्णिमा तो वहाँ पे थी भी नहीं, लेकिन तब भी बट बबली को बहुत हँसी आ रही होती है। वो सारा सीन सब कुछ समझ जाती है ना, इस वजह से पूर्णिमा मन ही मन सोच रही होती है कि ये मुझसे ज़रूर कल की कल जो हुआ था उसी के लिए कर रही हैं क्यों। तो वो कहती भी हैं कि देख लिया तुम लोगों ने, अब समझ में कुछ आया हाँ कि काले रंग काला रंग हर जगह यूज़ हो सकता है, बट काले रंग की कितनी वो है पूजा में भी यूज़ नहीं हो सकता है, वो ऐसे कह रही होती है ना। तभी बोल रही थी पूर्णिमा को बुरा लगता है कि देखो मेरे लिए किस तरीके से कह रही हैं, जबकि रंग का कोई ऐसा होता ही नहीं है, रंग का क्या मतलब होता है, कुछ नहीं। लेकिन सोनी जी कह रही होती हैं कि कहीं भी नहीं, पूजा में भी नहीं। तो कुलदीप जी को बुरा लग रहा होता है। सुमृत सोचता है मम्मा ये कर क्या रही हैं, मॉम मॉम के ये किस तरीके से ये आई थी और यहाँ पे ये सब क्या कर रही हैं। पर वो जैसे ही कुछ बोलता है तुरंत सोनी जी आंखें उसको दिखाने लगती हैं, तो वो चुपचाप से पीछे हट जाता है। वो उसको ही कह रही होती हैं कि अब मैं ये जो मैं ये सब रिश्ता नहीं करूँगी। हाँ, तभी पंडित जी जो है वो कहते हैं कि क्या बोल रही हैं आप, आ, ऐसे तो आप सिर्फ इसका ही नहीं माँ माँ का भी अपमान कर रही हैं। हाँ, ये कैसे कह रही हैं काला रंग यूज़ नहीं होता, काला रंग ख़राब होता है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं होता है। हाँ, माँ के उस पूजा में हर रंग का है, हर रंग उनसे है और हर रंग का इस्तेमाल होता है, कोई रंग बुरा नहीं होता है। आप ये गलत कह रही हैं और मैं एक ब्राह्मण हूँ, मैं इस गलत का साथ नहीं दे सकता हूँ, इसलिए मुझे क्षमा करिएगा, मुझे यहाँ से जाना होगा। पंडित जी ये कह के वहाँ से चले जाते हैं। फिर सोनी जी जो हैं उससे कहती हैं पूर्णिमा से कि पंडित जी की तो अपनी सोच है, हम्म, लेकिन मैं ऐसा नहीं मानती हूँ, मेरे हिसाब से तो यही है कि काले रंग का कहीं यूज़ नहीं होता है। पंडित जी, मगर पंडित जी कुछ और बताते हैं तो लेकिन पूर्णिमा शौक तो कहती है इसीलिए मैं जो ये सनाया और सुमृत की शादी तोड़ देती हूँ। वो शादी तोड़ देती है। सुन के सारे लोग चौंक जाते हैं कि ये क्या, सब सबको लगा था कि नाराज़ नहीं है, लेकिन कहती कल जो तुमने किया था वही फील कराने के लिए मैंने ये सब किया है, अब तुम्हें पता चला कैसा लगता है, इसीलिए मैं शादी नहीं करूँ क्योंकि इस रंग का मेरा कोई रिश्तेदार नहीं बन सकता और वो तुमसे जुड़ी, इसलिए मेरी मैं ये शादी नहीं करूँगी। अभी बात सुन के सारे लोग चौंक जाते हैं कि ये क्या, और इधर कुलदीप जी को बहुत शौक लग जाता है सुन के कि ये क्या हो गया। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पे नए हो अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिएगा, और अगर वीडियो अच्छी ही लगी तो एक प्यारी सी इमोजी ज़रूर बनाइएगा। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए बाय बाय।